राधे जय श्री श्याम radharukmankirasoi में मैं राजेश्वरी दाधीच आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे meethe chawal, या इनको आप जर्दा चावल भी बोल सकते हैं। बसंत पंचमी आने वाली है तो बसंत पंचमी पे माँ सरस्वती को हम लोग पीली चीज़ का भोग लगाया करते हैं। तो आज उनके लिए हम तैयार करेंगे meethe chawal बनाकर, जो माँ को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, और माँ को भोग लगाएंगे और माँ को खुश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक कप चावल ले लिए थे। मैंने ये बासमती राइस लिए हैं। वैसे तो जो जर्दा चावल होते हैं ना, वो गोल्डन राइस से बनाए जाते हैं। भिगोकर मैंने इनको छोड़ दिया था, दो तीन बार वॉश भी कर लिया था पहले। फिर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, किशमिश, काजू और बादाम। येलो कलर लिया है मैंने अच्छा सा कलर देने के लिए हमारे चावलों में। और दो से चार लौंग ले लिए हैं, पाँच से छः इलायची। इलायची के हम दाने निकाल लेंगे और जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको कट कर लेंगे। किशमिश को यूं ही रहने देंगे। काजू और बादाम को अपने पसंदीदा आकार में आप कट करके तैयार कर लीजिए। और फिर जो येलो कलर है ये हम इसको चावलों में डालेंगे पकाते समय, तो कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। फिर देखिए, मैंने आधा कप दूध और थोड़ा सा घी ले लिया आवश्यकता अनुसार। इस दूध के अंदर हम क्या करेंगे, थोड़ी सी केसर डाल के पहले से ही रख देंगे। उससे एक तो फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, खुशबू बहुत अच्छी आती है चावलों के अंदर केसर से। कलर इतना अच्छा नहीं आ पाएगा, इसलिए हम लोग इसमें फूड कलर का यूज़ कर रहे हैं, येलो फूड कलर का। तो बस मैं केसर के धागे इसमें डाल दूँगी और हिलाकर इस तरह से छोड़ दूँगी, तो इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाएगा दूध के अंदर केसर का। तो बस इसको हम यूं ही रखे रहने देते हैं। और फिर देखिए, तब तक हम क्या करेंगे, जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं उनको कट कर लेते हैं। तो मैंने कट कर लिया है इनको। मैंने केवल दो आकार में कट किया है, एक को मैंने दो पीस ही करके कट किए हैं, ज़्यादा बारीक नहीं किए हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए। तो जैसे ये काजू लिया मैंने, इसको बीच में से बस कट कर दिया है इस तरह से। आप चाहें तो छोटे साइज भी कर सकते हैं। बादाम लिए, उनको भी मैंने बस दो पीस में कट किया है, मैं थोड़े बड़े साइज में ही रखने वाली हूँ। तो बस इस तरह से मैंने कट कर लिए हैं। और जो इलायची है इनके हम दाने निकाल कर तैयार कर लेंगे। फिर देखिए, मैंने यहाँ पर ये पानी रख दिया था बॉईल होने के लिए, तो बहुत ही अच्छे से बॉईल हो गया है। पानी आप थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में लें, क्योंकि हमको उबाल कर तैयार करने हैं, खुले ही पकाएंगे हम इनको। फिर जो येलो कलर था वो डाल दिया है, थोड़ा सा मुझे कम लगा, मैं थोड़ा सा और डाल देती हूँ। तो येलो कलर डालने से चावलों के अंदर कलर बहुत ही ज़्यादा सुंदर आएगा। तो बस अब हम क्या करेंगे, जो हमारे चावल थे वो इसके अंदर डाल देते हैं। चावलों का पानी मैंने बिल्कुल निकाल दिया है। और बस हाई फ्लेम के ऊपर आप खुला पकाएं तो खुला पका लीजिए, या फिर मीडियम फ्लेम कर दीजिए गैस की, और ढककर इसको पका लीजिए बहुत ही अच्छे से। पूरा फुल डन आपको नहीं करना है चावलों को, थोड़ा सा वो खड़ा रहना चाहिए। बस हाथ से आप दबाएं तो वो टूट कर तैयार हो जाए, क्योंकि हम बाद में भी पकाएंगे तो बाद में हमारे चावल पककर तैयार हो जाएंगे। तो बस मैं इनको ढक दूंगी और गैस की फ्लेम को मीडियम कर दूंगी। बीच-बीच में आप चेक करते रहें। पाँच मिनट में ही आपके चावल पककर बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इनको, क्योंकि पूरा पकाकर हमको तैयार नहीं करना है इनको।
तो बस देखिए हमारे चावल कितने बड़े बड़े साइज में हो गए, बहुत ही अच्छे से और खिले खिले बने बिल्कुल, और बहुत ही अच्छे से पककर हमारे चावल तैयार हो गए। तो बस अब मैं क्या करूँगी, गैस की फ्लेम को बिल्कुल बंद कर दूँगी। इस समय आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल बंद कर दीजिए और इनका पानी निकाल कर बिल्कुल तैयार कर लेते हैं। तो मैंने एक जाली रख दी है पतीले के ऊपर और इस तरह से मैं इनका पूरा पानी निकाल देती हूँ। थोड़ा सा चम्मच से खोल देते हैं ताकि इसमें से भाप पूरी निकल जाए और ये और ज़्यादा हमारे रखे रखे पके ना। तो बस फिर मैंने पैन के अंदर घी डाल दिया है। घी को अच्छे से गर्म कर लिया है। फिर जो ड्राई फ्रूट्स थे वो इसमें डाल देते हैं। थोड़ी सी देर इनको फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने से ड्राई फ्रूट का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है। आप चाहें तो किशमिश भी इसी समय डाल सकते हैं, पर मैं नहीं डालूंगी, मैं बाद में डालूंगी। आप अगर इसमें नारियल डालना चाहते हैं तो कट कर कर वो भी डाल सकते हैं। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने निकाल दिए हैं ताकि ऊपर से बहुत ही अच्छे से हम इनकी गार्निशिंग कर सकें। फिर जो लौंग थे हमारे वो डाल दिए हैं और इलायची के दाने भी मैं इसमें डाल देती हूँ। और बस एक बार इसको चला देते हैं और फिर जो हमारे चावल थे वो सारे इसके अंदर डाल देते हैं। और चावल डालते समय आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखिएगा और एक बार इसको इस तरह से चला दीजिए। अब मैं इसमें डाल देती हूँ शुगर। तो मैंने तो जैसे 200 ग्राम चावल थे तो 100 से 120 ग्राम तक शुगर लिए। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप 150 ग्राम तक डाल सकते हैं। फिर जो किशमिश थे हमारे वो भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। और एक बार बहुत ही हल्के हाथों से इनको आप चला दें, ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से ना चलाएं वरना चावलों की खिचड़ी बन जाएगी, वो पूरे टूट जाएंगे चावल एकदम। तो बस बिल्कुल हल्के हाथ से एक बार चला दें और फिर इनको आप छोड़ दें। फिर जो हमने दूध तैयार किया था हमारा केसर वाला, वो इसके ऊपर हम डाल देते हैं। तो बिल्कुल एक बार में ही आपको नहीं डालना है, कप से फटाफट से मत डालिएगा, बस इस तरह से धीरे धीरे इसके ऊपर छिड़काव सा करना है आपको। इस तरह से धीरे धीरे करते हुए आप पूरे चावलों के ऊपर डाल दीजिए इस तरीके से। तो देखिए मैं धीरे धीरे करके डाल रही हूँ, आपको भी इसी तरह से डालना है, एक बार में बिल्कुल पूरा सा मत डाल दीजिएगा। और बस अब दूध थोड़ा कम हो गया है तो इस तरह से चलाते हुए कप से ही हम इसको डाल देते हैं। तो पूरा दूध मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम तो हमारी स्लो है ही, तो अब इनको चावलों को हम ढककर छोड़ देते हैं। थोड़ा सा पहले मैं इसके ऊपर घी डाल देती हूँ, क्योंकि हम इसमें दम देंगे तो घी डालने से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट और फ्लेवर हो जाएगा, ऊपर से डालेंगे तो। और फिर इसको ढककर छोड़ देते हैं हम बिल्कुल 10 मिनट तक। 10 मिनट तक इसमें बहुत ही अच्छे से हम दम देंगे ताकि हमारे चावल जो है वो बहुत ही अच्छे से पककर तैयार हो जाए।
तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं हमारे चावलों को। तो बस अब मैं इनको खोल रही हूँ, एक बार आपको चेक करा रही हूँ कि जो हमारे चावल थे वो देखिए कितने अच्छे से पककर तैयार हो चुके हैं। इनके अंदर दूध बिल्कुल भी नहीं है देखिए। लेकिन अब इनकी जो स्टीम है हमको पूरी बाहर नहीं निकालनी है। एक बार इनको इसको इसी तरह से हम ढककर छोड़ देते हैं 10 मिनट के लिए। और गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। बस 10 मिनट तक आप इसको इसी तरह से रखे रहने दीजिए। तो लीजिए 10 मिनट हो चुके हैं, अब करते हैं इसको सर्व करने की तैयारी। तो देखिए हमारे चावल बहुत ही बढ़िया से बनकर तैयार हो चुके हैं। जब थोड़े से और ठंडे हो जाएंगे तो और भी ये खिले खिले बन के तैयार हो जाएंगे। तो बस अब इनको करते हैं हम सर्व। तो देखिए कितने बढ़िया हमारे चावल बने। तो आप भी इस बसंत पंचमी पे इन चावलों को ज़रूर से बनाइएगा और माँ सरस्वती को लगाइएगा भोग। फ्रेंड्स, मैंने पहले भी चावलों की वीडियो डाली है, लास्ट ईयर भी meethe chawal की, मैं उसका भी लिंक आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में। और 10 मिनट में kheer कैसे बनाकर तैयार करें मैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगी। आप चाहें तो बसंत पंचमी के ऊपर खीर बनाकर भी माँ को भोग लगा सकते हैं। केसरिया खीर बना लीजिए आप, पीला रंग डाल दीजिए उसमें, माँ उससे भी बहुत प्रसन्न होगी। तो बस आप भी बनाइए इस बसंत पंचमी पर ये meethe chawal और देखिए कितने खिले खिले हमारे ये चावल बने। मैं आपको दिखा देती हूँ, बहुत ही बढ़िया बने। ये देखिए बहुत ही खिले खिले हमारे चावल बनकर तैयार हुए। तो आप भी इस बसंत पंचमी पे ज़रूर से ये meethe chawal बनाइएगा और माँ को लगाइएगा भोग। राधे राधे, जय श्री श्याम।